StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, मैं प्राची आप लोगों का environment and ecology weekly current affair में बेहद स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कल ही मैंने आपसे टेलीग्राम पे प्रॉमिस किया है कि जनवरी में सिक्स मंथ का जितना भी करंट अफेयर हमने डिस्कस किया है, इसका एक कंपाइलेशन फाइल बनाकर मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। और अग-, अगर अभी तक आप टेलीग्राम चैनल पे नहीं हैं तो UPSC with Prachi Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। Then अप्रैल में फरवरी टू अप्रैल का एक और कंपाइलेशन बन जाएगा, उसको भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। और ये टोटल चार फाइल बनेगी। अ, दो फाइल आपकी environment and ecology की बनेगी, जिसमें एग्रीकल्चर एंड ज्योग्राफी के जो बेसिकली रिलेवेंट करंट अफेयर होते हैं वो भी होंगे, एंड एक फाइल आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाली बनेगी। एंड दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जनरली हम उन टॉपिक्स को यहाँ पर डिस्कस करते हैं जिनसे क्वेश्चंस के बनने की काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं एक प्रोबेबिलिटी है। एंड साथ ही इनको जो एक नॉर्मल करंट अफेयर होता है वहाँ पर इतना प्रायोरिटी के साथ डिस्कस नहीं किया जाता। लेकिन अगर आप science and tech and environment and ecology के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखेंगे तो you will get to know कि जो क्वेश्चंस आते हैं वो इस तरीके के आते हैं कि आपको इन दोनों सब्जेक्ट के लिए थोड़ा प्रायोरिटी बेसिस पे पढ़ने की ज़रूरत है। तो don't worry about it, इस सीरीज़ को कंटिन्यूसली फॉलो कीजिएगा। I will share the PDF with you और कंपाइलेशन भी शेयर हो जाएगा, तो प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे से हो जाएगी। आइए चलिए अब देखते हैं कि आज हम कौन-कौन से टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं। One of the most important video, क्योंकि काफ़ी अच्छे टॉपिक्स आज हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं। पहला हमारा टॉपिक है गुजरात बैन्स, अ, कोनोकार्पस प्लांट। तो देखो एक प्लांट है कोनोकार्पस, it's a ornamental plant और इसको गुजरात में बेसिकली प्लांट किया जा रहा था ग्रीन कवर को बढ़ाने के लिए, बट अब गवर्नमेंट ने इसको बैन करने का फैसला लिया है। एंड सिर्फ गुजरात ने ही नहीं, तेलंगाना भी इससे पहले इसको बैन कर चुका है। तो what is the reason, हम किसी प्लांट को क्यों बैन कर रहे हैं, ये यहाँ पे थोड़ा सा समझेंगे, ठीक है। दूसरा हमारा टॉपिक है कि जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स है वो इंटेंसिफाई होते जा रहे हैं। तो दो चीज़ें यहाँ पे समझेंगे। पहली बात तो ये रिपोर्ट किसकी आई है, दूसरा साइक्लोन के इंटेंसिफिकेशन का मतलब क्या होता है, इसका रीज़न क्या है और इसकी वजह से हम पे क्या एक इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो अगेन इंपॉर्टेंट टॉपिक। और ट्रॉपिकल साइक्लोन्स वैसे भी ज्योग्राफी का स्टैटिक पोर्शन हो या फिर करंट अफेयर हो या डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए आप पढ़ना चाह रहे हो, इंपॉर्टेंट होता है। यूपीएससी इस पर पहले से भी क्वेश्चन पूछ चुका है। थर्ड टॉपिक की बात करते हैं, जियोस्पैटियल इंटेलिजेंस। तो एक एक्सप्लेन का आर्टिकल आया था जियोस्पैटियल इंटेलिजेंस को लेकर। देखो इस तरह के जो टॉपिक होते हैं ना सिर्फ वो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, बल्कि जब आप अपना आंसर लिख रहे होते हैं इन your examination, mains की मैं बात कर रही हूँ, तो मान लीजिए वहाँ पे कोई प्रॉब्लम पूछी गई है ना, you are giving the solutions, तो सॉल्यूशंस देने के टाइम पे आपके पास कुछ कॉन्क्रीट एग्जाम्पल्स होने चाहिए, कुछ केस स्टडीज होनी चाहिए जिनको वहाँ पे आप लिख सके और लॉजिकली अपनी जो आर्ग्यूमेंट है उसको प्रूव कर सके। तो जियोस्पैटियल जो इंटेलिजेंस है ये आपको बहुत हेल्प करेगा इस तरह का एक एग्जाम्पल लिखने के लिए। It's a technological solution, इसको थोड़ा ध्यान से समझेंगे, इंपॉर्टेंट है। मूव ऑन करते हैं फोर्थ पर, तमिलनाडु और केरला नीलगिरी थार के सेंसस के लिए, अ, आपस में कोऑर्डिनेट कर रहे हैं।
तो यहाँ पे पहली बात तो ये जो न्यूज़ है इसके बारे में बैकग्राउंड देखेंगे एंड then नीलगिरी थार इसके बारे में बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे। आपको पता भी होगा कि तमिलनाडु का ये स्टेट एनिमल है। Move on to the next topic. Basically जो आपका डेमसल फ्लाई है uh, इसकी एक न्यू स्पीसीज आपको वेस्टर्न घाट में मिली है, इंसेक्ट है। और यहाँ पर साइंटिस्ट का कहना यह है कि ये जो न्यू स्पीसीज मिली है तो हमें एक मौका देती है ये डिस्कस करने का कि इंसेक्ट्स का हमारे इस इकोसिस्टम में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। थोड़ा समझेंगे, इस तरह के क्वेश्चंस रिसेंटली यूपीएससी में आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। मूव ऑन करते हैं लास्ट टॉपिक पर, पिंक ब्लूम। तो देखते हैं कि ये पिंक ब्लूम क्या है। अच्छा, आपको याद होगा इससे पहले हमने पिंक डायमंड्स के बारे में पढ़ा था, आ, अगर आपको याद हो तो आज हम पिंक ब्लूम के बारे में पढ़ रहे हैं। Just a coincidence, just a funny one. Okay, चलिए ये तो आज के हमारे टॉपिक्स हैं। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे स्क्रीन पे आपको देखने को मिल रहा है जो कि यूपीएससी ने ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के ऊपर पूछा हुआ था। इस क्वेश्चन पर आएंगे वीडियो के बाद में। अगर आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप लिखिएगा एंड आप चाहें तो उसका एक स्क्रीनशॉट भी यहाँ पर ले सकते हैं। परफेक्ट है, चलिए मूव ऑन करते हैं। बट इससे पहले मैं आपके साथ एक गुड न्यूज़ शेयर करना चाहती हूँ। studyiq का जो P2I बैच है 30 सितंबर को उसमें एडमिशन क्लोज हो रहे हैं। But the good news is कि 30 सितंबर तक वी हैव अ सेल और उस सेल में आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है अगर आप यूज़ करते हैं प्राची लाइव फैकल्टी कोड। देखो बच्चों, भी 2025 के लिए आपका लगभग डेढ़ साल है। अगर आप अभी एडमिशन ले लेते हो तो आपके पास एनसीईआरटीज कवर करने का सफिशिएंट टाइम है, you have the sufficient time for the advance syllabus also. And उसके बाद वो एक एंजाइटी नहीं होती है कि टाइम कम है, सिलेबस कवर करें, एनसीईआरटी पढ़ें, नोट्स बनाएं या फिर टेस्ट सीरीज लगाना शुरू कर दें, मेंस की आंसर राइटिंग कब करेंगे। डेढ़ साल है, बहुत अच्छे से सिलेबस कवर हो जाएगा, बेसिक्स कवर हो जाएंगे और एक बार जब सिलेबस कवर हो जाएगा तो आप फिर अपनी मेंस आंसर राइटिंग पर और प्रीलिम्स के टेस्ट सीरीज पे काम कर सकते हैं। और यहाँ पर नहीं नहीं रुकना है, है ना। अब आपके पास एक बहुत इनफ टाइम होगा कि आप अपनी वीकनेस को लेकर अपनी फैकल्टीज के साथ काम कर सकें। देखो, जब आप लेट ज्वाइन करते हो ना तो इन सब चीज़ों के लिए फिर टाइम नहीं बचता, क्योंकि चीज़ों को पूरा करने की हमको बहुत जल्दबाजी रहती है। बट अगर आप अभी ज्वाइन कर लेते हो तो आपके कहाँ पे नंबर कम आ रहे हैं, आपका कौन सा सब्जेक्ट वीक है, आपकी मेंस आंसर राइटिंग में आप इंट्रोडक्शन को स्ट्रांगली लिख पा रहे हो या कंक्लूजन में कोई प्रॉब्लम है, इन सारी चीज़ों को लेकर आप डिस्कस तब कर पाओगे जब आप पढ़ोगे, टेस्ट दोगे, then you will analyse and then अपने मेंटर के साथ, फैकल्टी के साथ आप जो है बातचीत करोगे। तो trust me, this is very right time जब आप जो है इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। आपकी पूरी तैयारी यहाँ पे हो जाएगी एंड सेल है तो यार डिस्काउंट मिल रहा है बहुत ज़बरदस्त वाला, ज्वाइन कर लो।
एंड अगर if you want to discuss anything regarding your preparation तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स, आपको कुछ कॉन्टैक्ट नंबर्स मिल जाएंगे, वहाँ पे भी पूछ सकते हो। एंड देन अगेन आप मुझे मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करके वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हैं। I will reach out you. अगर कोई भी आपको डाउट है एडमिशन के बारे में, प्रिपरेशन के बारे में, तो हम बात कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो टेलीग्राम चैनल है यूपीएससी विद प्राची, वहाँ पर आप जो है मुझे ज्वाइन कर कर पूछ सकते हैं। शुरुआत करते हैं हमारे आज के पहले टॉपिक से, आराम से पढ़ेंगे। गुजरात बैन्स कोनोकार्पस प्लांट, तो इट्स ऑर्नामेंटल प्लांट मैंने आपको बताया था। यहाँ पे गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा ये बोला गया है कि इस प्लांट के इकोलॉजिकल और यू कैन से इन्वायरमेंटल और ह्यूमन हेल्थ पर नेगेटिव इम्पैक्ट को देखते हुए इसको बैन किया गया है। तो हम समझेंगे कि वो कौन से नेगेटिव इम्पैक्ट थे। तो सबसे पहले तो आप ध्यान रखना कि ये जो प्लांट है ये फास्ट ग्रोइंग है, यानी कि जल्दी से ग्रो कर जाता है। तो अब से कुछ साल पहले जब गुजरात गवर्नमेंट ग्रीन कवर को स्प्रेड करना चाह रही थी, ग्रीन कवर को बढ़ाना चाह रहे थे, तो ये प्लांट उनकी वन ऑफ द चॉइस था। क्यों? क्योंकि जल्दी ही क्विकली ग्रो कर जाता है और आपका एक ग्रीन कवर यहाँ पे तैयार हो जाता है। बट उसके बाद धीरे धीरे पता चला कि इसके क्या नेगेटिव इम्पैक्ट्स देखने को मिलते हैं। और सिर्फ गुजरात सरकार ने ही नहीं, इससे पहले तेलंगाना सरकार ने भी इसको बैन कर रखा है। दोनों स्टेट का नाम याद रखना। ओके, अब देखो कुछ बेसिक नॉलेज। ये जो ट्री है ये विंटर के दौरान जो है इस पर फ्लावर्स आते हैं और उसकी वजह से जो इसका पोलन होता है वो एक वाइड एरिया में फैल जाता है। वो जो पोलन है वो आपको रेस्पिरेटरी डिस्टर्बेंस बेसिकली देता है, जैसे अस्थमा, एलर्जी, कफ, इस तरह की प्रॉब्लम्स जो है नोट की गई है ह्यूमंस की हेल्थ पर। तो ये इसका एक डायरेक्ट इम्पैक्ट है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि ये जो ट्री है इसके जो रूट्स हैं वो अंडरग्राउंड काफ़ी एक्सटेंसिवली जो है अपने आप को फैला लेती हैं और इसकी वजह से जो अंडरग्राउंड हमारे पाइप्स हैं, पाइपलाइंस हैं, वो यहाँ पर जो है डैमेज होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये दो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रीजंस थे जिसकी वजह से गवर्नमेंट के द्वारा इसको बैन किया गया है। एक तीसरा रीज़न और था, इसके जो प्लांट के लीव्स होते हैं वो पैलेटेबल नहीं होते, टाइट होते हैं, टफ होते हैं, तो जो एनिमल्स हैं उनके फीड के लिए भी ये ज़्यादा यूज़फुल नहीं होते हैं। तो दीज आर द रीजंस कि इस प्लांट को फाइनली जो है बैन कर दिया गया है। लेकिन क्या आप जानते हो दिल्ली में भी एक सिमिलर तरह का सिनेरियो 2018 में देखा गया था। आइए उसको भी डिस्कस करते हैं। तो 2018 में देखिए क्या हुआ था। देखो दिल्ली गवर्नमेंट जो सेंट्रल रिज था उसको बेसिकली क्या है, आप देखेंगे कि ग्रीन कवर वहां पे क्रिएट करना चाह रही थी। अगेन उनकी जो चॉइस था वो बेसिकली विलायती कीकर था। क्यों? क्योंकि जो विलायती कीकर था ना, ये एरिड जो कंडीशंस होते हैं, जो सूखा वाला एक आप कह सकते हैं एटमॉस्फेयर होता है, उसमें भी अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर लेता है। तो दिल्ली गवर्नमेंट की अगेन ये फर्स्ट चॉइस था सेंट्रल रिस्क के अंदर एक ग्रीन कवर को डेवलप करने के लिए।
बट then इसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स देखने को मिले और बहुत आराम से सब कुछ नहीं हो गया। बहुत सारे जो आपके एक्टिविस्ट थे उनके द्वारा गवर्नमेंट से अपील की गई, कोर्ट में अपील की गई, एंड then finally 2018 में दिल्ली गवर्नमेंट ने ये फैसला लिया कि हम विलायती कीकर को बेसिकली प्लांट करना बैन कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए, जो विलायती कीकर है, सबसे पहली बात ये दिल्ली का नेटिव नहीं है। देखो, जो भी कोई एक आपका एनवायरनमेंट है, वहाँ के जो नेटिव प्लांट होते हैं उन्होंने तो एक बैलेंस डेवलप कर लिया है, तो नेटिव जो स्पीसीज होती है वो कभी भी प्रॉब्लम क्रिएट करते हुए आपको नहीं दिखाई देंगी। कोई चीज़ जो बाहर से आई है वो कई बार क्या करती है, उस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में अपना एक डोमिनेंस क्रिएट कर लेती है, जो बाकी के नेटिव स्पीसीज थे उनको डैमेज करने लगती है। और जिस तरीके से हमने बेसिकली कॉनोकार्पस प्लांट के केस में देखा, कई बार ह्यूमन हेल्थ के लिए भी चैलेंजिंग हो जाती है। तो ये बाहर से आए हुए स्पीसीज होते हैं जिनको हम इनिशियली प्रमोट कर रहे होते हैं without knowing their negative impacts, right. अब जैसे विलायती कीकर की ही बात करें तो क्योंकि ये एरिड एरिया में भी अपने आप को ग्रो कर लेता है तो इट्स अ गुड थिंग कि भाई ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। बट बाद में पता चला कि ये दरअसल अपने आप को इतना आउट ग्रो कर लेता है कि अपने कंपटीशन को भी ख़त्म कर देता है। तो जो नेटिव स्पीसीज थे जैसे अकाशिया था, कदम था, ढाक था, या फिर बेसिकली आपको मिल जाएगा देखने के लिए one of the plant yes अमलताश, ये सारे जो हैं इसने धीरे धीरे ख़त्म कर दिए। अब एक बात बताओ, अगर नेटिव ट्री के जो स्पीसीज हैं वो ख़त्म हो रहे हैं तो उन पर डिपेंड जो आपका फ्यूना है वो भी तो ख़त्म हो रहा है। तो इसलिए जो बटरफ्लाइज थे, साथ में आप देखोगे कि जो बर्ड्स थे और जैकाल्स वगैरह, ये भी धीरे धीरे ख़त्म होते चले गए। तो फाइनली ये डिसीजन लिया गया कि भाई इसको बैन करने की ज़रूरत है। एंड सिर्फ इतना ही नहीं, कमाल की बात यह है कि ये वाला जो ट्री है विलायती कीकर, ये जो वाटर टेबल होता है उसको डिप्लीट करने में एक बड़ा रोल प्ले करता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा वाटर जो है बेसिकली आप कह सकते हैं एक्सटेंसिवली यूज़ करता है, मे बी वाटर टेबल को फिर ये डिप्लीट कर देता है। तो दीज आर सम चैलेंजेस जो फेस किए गए, अपील हुई एंड then इसको बैन किया गया। तो ये दो इम्पॉर्टेंट बेसिकली आपने आज ट्री के नेम यहाँ पर जाने हैं, तीन हमने गवर्नमेंट के नेम जाने हैं जिन्होंने बैन किया है। इसको याद रखने की कोशिश कीजिएगा, one of the very important topic, ठीक है, इजी वन। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट पर। ट्रॉपिकल साइक्लोन्स आर इंटेंसिफाइंग। तो अगर आप देखोगे जो हमारा Indian National Centre for Ocean Information Service है, उनकी एक रिपोर्ट आई है और उनका कहना ये है कि जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं वो कम टाइम में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। देखो वर्ड यूज़ किया गया है इंटेंसिफाइंग, तो बेसिकली इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो साइक्लोन है वो विद इन ट्वेंटी फोर आवर अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग, इतना पावरफुल कर ले रहा है कि एक तो एकदम से वो बहुत ज़्यादा इंटेंसिफाई हो जा रहा है। उसके अंदर जो स्टॉर्म्स हैं, जो एयर की स्पीड है, जो लो प्रेशर है, वो आपको बहुत इंटेंसिफाई होता हुआ दिखाई दे रहा है। और ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के बारे में आपको पता है कि ये स्टॉर्म्स होते हैं, यहाँ पे हैवी रेन होती है, है ना, तो इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डैमेज होता है, खासकर जो हमारे कोस्टल एरियाज होते हैं। तो अगर विद इन ट्वेंटी फोर आवर मान लीजिए कोई साइक्लोन ने अपने आप को थर्टी नॉट या उससे ज़्यादा भी स्ट्रॉन्ग कर लिया है, तो जो हमारे मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, डिपार्टमेंट्स, इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उनके लिए ये प्रिडिक्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि साइक्लोन का एक बिहेवियर क्या होगा, क्या उसका पाथ होगा, कितने बड़े लेवल पर उसका इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, लैंडफॉल कब होगा। और बेसिकली उसके बिहेवियर को जब आप समझ नहीं पाते हो, आप प्रिडिक्ट नहीं कर पाते हो, तो जो पॉपुलेशन उससे इम्पैक्ट होने वाली है, आप उनके बारे में तो डिसीजन नहीं ले पाते ना। और इसकी वजह से कितने लोगों का इवैक्यूएशन करना है, कितने एरिया में हमें बेसिकली, अ, पहले से ही एक प्रिपेयर करके रखना होगा, इन सारी चीज़ों के लिए डिसीजन भी राइट नहीं हो पाता है। तो बेसिकली, अ, जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं उनका जो एक इंटेंसिफिकेशन वाले सिनेरियो है, ना सिर्फ ज़्यादा डिवास्टेशन क्रिएट कर रहा है, बल्कि अगर हम इंडियन ओशन की बात करें तो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के लिए ये चैलेंजिंग होता जा रहा है कि हम साइक्लोन के बिहेवियर को प्रिडिक्ट कैसे करें, क्योंकि विद इन ट्वेंटी फोर आवर हमें काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने के लिए मिल रहे हैं। Now comes to the point कि what is the cause behind it. तो आप देखोगे यहाँ पर, अ, सेम, अ, जो है हमारा, अ, जो सेंटर है उनका कहना है कि ग्लोबल वार्मिंग इसके लिए जिम्मेदार है। और इससे पहले भी एक्चुअली कई बार ऐसे रिपोर्ट आए हैं जिनका कहना ये है कि जो आपका बेसिकली बे ऑफ बंगाल है और जो आपका अरब ओशन है, यहाँ पर गर्मी ज़्यादा होने की वजह से, सी सरफेस टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से साइक्लोन की फ्रिक्वेंसी भी ज़्यादा हुई है और उनका स्ट्रॉन्ग होना भी ज़्यादा हुआ है। तो global warming is one of the reason, ये ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे देखेंगे कि बेसिकली कहाँ पे ये एक्चुअली हो रहा है। तो यहाँ पर बताया गया है कि ग्लोबल जो भी ओशंस हैं उन सब में ये जो है एक सिनेरियो देखा जा रहा है। बट यहाँ पे उन्होंने बोला है कि जो आपका western north Pacific ocean basin है, तो अगर आप देखोगे this is your Pacific Ocean, perfect है, ये इसका वेस्टर्न साइड हो गया, दिस इज नॉर्दर्न साइड। तो ये वाला जो बेसिकली आप एक, अ, यहाँ पे एरिया देख पा रहे हो, यहाँ पर ये ज़्यादा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो वेस्टर्न नॉर्थ पैसिफिक ओशन के बेसिन में हाईलाइट हुआ है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा हाईएस्ट अकरेंस इस पर्टिकुलर फिनोमिना का देखने को मिला है।
अगर हम बात करें नॉर्थ इंडियन ओशियन बेसिन की, तो यहाँ पे भी इंटेंसिफिकेशन के चैलेंजेस हैं, बट जो नॉर्थ वेस्टर्न पैसिफिक ओशियन है इसके कंपैरिजन में कम है। तो these are the two facts जिनको थोड़ा सा याद करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। This is about the cyclone, और साइक्लोन के बारे में पढ़ के रखिएगा क्योंकि हाल फिलहाल में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थे। Not only the tropical cyclone बल्कि जो आपके मेडिटेरियन साइक्लोन्स होते हैं जिनको हम बेसिकली एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन्स या मेडिकेन्स भी बोल देते हैं, उनको भी ध्यान से आपको जो है पढ़ना है, ठीक है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। ओके, जियोस्पेशियल इंटेलिजेंस। पहले तो बात करते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों है। देखो, आपने देखा है कि अगर हमारा जो प्लैनेट है वो वार्म हो रहा है, दैट मीन्स क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो हमें ना काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स देखने के लिए मिल रहे हैं। कहीं पे फॉरेस्ट फायर है, कहीं पे साइक्लोन्स हैं, अर्बनाइजेशन बढ़ते जा रहा है, तो उस पॉपुलेशन को किस तरीके से मैनेज करना है, अगर कोई डिजास्टर है तो उसके लिए प्रिपरेशन कैसे करनी है, इन सब की नीड पहले के टाइम में आज सबसे ज़्यादा है। और थोड़ी देर पहले हमने देखा कि अगर आप किसी चीज़ को प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहे हो, if you can't have a data for something, तो you can't have a judgement for something. अगर आप किसी चीज़ को समझ ही नहीं पा रहे तो उसके लिए डिसीजन कैसे ले पाओगे। तो अगर बेसिकली आपका जो बढ़ती हुई एक पॉपुलेशन है, बढ़ता हुआ अर्बनाइजेशन है, बढ़ते हुए डिजास्टर्स हैं, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हैं, अगर आप इनका एक डेटा अपने पास नहीं रख पा रहे हो, if you don't have the data, तो आप प्रिकॉशन को लेकर, मिटिगेशन को लेकर, अडेप्टेशन को लेकर भी काम नहीं कर पाओगे। दैट्स वाई आज के टाइम में जो जियोस्पेशियल आप कह सकते हैं एक टेक्नोलॉजी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब ये होती क्या है, एक मैप मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे आप एक मैप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे बेसिकली ये बताया गया है कि देखो जो ग्रीन वाला एरिया है यहाँ पे फायर के लिए जो ससेप्टेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, येलो में थोड़ी ज़्यादा है, और जब आप ऑरेंज की तरफ आ रहे हैं तो यहाँ पे फायर को लेकर ससेप्टेबिलिटी ज़्यादा है, यानी कि यहाँ पे ज़्यादा आपको वाइल्ड फायर देखने के लिए मिलेगी। Now you have the map, you have all the data and इसके साथ बाकी सारी चीज़ें होंगी, तो अब आप एक बेटर डिसीजन ले पाओगे क्योंकि आपको पता चल रहा है कि किस एरिया में प्रॉब्लम कम है, किस एरिया में प्रॉब्लम ज़्यादा है, आपको कौन से जो है यहाँ पे कदम उठाने हैं, किस तरह के रिसोर्सेज लगाने हैं, किस तरह से आपको एक डिसीजंस लेने हैं। तो ये जो मैपिंग है यही है आपकी जियोस्पेशियल टेक्नोलॉजी। तो अगर एक डेफिनेशन की बात करें तो देखो यहाँ पे डेटा का कलेक्शन है और इंटीग्रेशन है, इट्स ऑल अबाउट डेटा। लेकिन वो डेटा कहाँ से आ रहा है? डाटा डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से आ रहा है। आपके सैटेलाइट से डाटा आ रहा है, आपके ड्रोन से डाटा आ रहा है, इसके अलावा जो आप एरियल इमेजेस लेते हो वहाँ से जो डाटा आ रहा है, मोबाइल सेंसर्स हैं, आपके जो ग्राउंड कंट्रोल स्टेशंस हैं, इन सबसे आपने डाटा को कलेक्ट किया, उसको एनालाइज किया एंड देन उस डाटा को मैप के फॉर्म में आपने पुट कर दिया कि मैप में आप एक्चुअली में ये देख पाओ कि कहाँ पे किस तरह की चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो रियल टाइम मैप्स आप यहाँ पे प्रोड्यूस कर सकते हो और साइमल्टेनियसली आप इसको किसी भी तरह के थ्रेट के लिए आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं और किसी भी थ्रेट के लिए एक इंडेक्स बना सकते हैं कि कहाँ पे ज़्यादा है, कहाँ पे कम है। जैसे इंडिया की बात करें तो अर्थक्वेक के लिए हमारे पास अपना एक जोन मैप है कि कौन से एरियाज जो है ज़्यादा सीवियरली इम्पैक्टेड है, कौन से एरिया में मॉडरेटली थ्रेट देखने को मिलता है। तो ये हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। This is geospatial technology, आपको समझ में आ गया होगा। अगर हम इसकी इंडस्ट्री की बात करें तो 2020 में बेसिकली आप देखोगे ये 61 यूएस बिलियन डॉलर थी और अगर हम बात करें कितना बढ़ने वाली है तो 2030 तक ये बेसिकली 209 जो यूएस बिलियन डॉलर्स हैं उतना जो है होने वाली है। ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। जैसे इंडिया की बात करते हैं, यहाँ पे फॉरेस्ट को लेकर एक पूरा मैप बताया गया है, जहाँ पे आप ज़्यादा ग्रीन देख पा रहे हो यहाँ पे आपके काफ़ी डेंस फॉरेस्ट हैं, जहाँ पे आपको थोड़ा येलोइश दिख रहा है that means वहाँ पे आपके मॉडरेटली डेंस फॉरेस्ट हैं, जहाँ पे क्लीन दिख रहा है that means forest नहीं है। तो you can have an idea कि किस स्टेट में फॉरेस्ट है और कहाँ पर नहीं है, देन अकॉर्डिंगली आप पॉलिसीज बना सकते हो। This is possible just because of the geospatial technology. Perfect है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखने की कोशिश कीजिएगा। Now let's discuss about the application of this technology because this is important और अगर यूपीएससी में क्वेश्चन आता है तो यहीं से आता है। तो इमरजेंसी प्रिपेयर्डनेस की बात करते हैं तो सबसे पहली बात तो देखो, किसी भी तरह की इमरजेंसी, फॉर एग्जांपल अभी हमने ट्रॉपिकल साइक्लोन्स को डिस्कस किया, तो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स को बेसिकली प्रेडिक्ट करना, उनको मॉनिटर करना, किस तरीके से रिसोर्सेज का डिस्ट्रीब्यूशन करना है, कितने पर्सनल्स डिप्लॉय यहाँ पर करने हैं, वार्निंग कब और कहाँ पर कितनी इश्यू करनी है, ये सब चीज़ें आप इन जियोस्पेटियल टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए कर सकते हो। क्योंकि आपको एक वर्ड याद होगा, हम बहुत सारे डाटा को यूज़ करके रियल टाइम मैप भी यहाँ पे बना सकते हैं। तो रियल सिनेरियो में क्या कुछ चल रहा है आप उसके अकॉर्डिंग भी यहाँ पर जो है वार्निंग्स वगैरह इश्यू कर सकते हैं। इसके अलावा देखोगे सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशंस में, रिकवरी एफर्ट्स में आपको बहुत मदद मिल जाएगी। कहाँ पर कितना डैमेज हुआ है क्विकली आप असेस कर पाओगे, तो रिहेबिलिटेशन जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप एनवायरनमेंट मॉनिटरिंग की बात करो, टेम्परेचर, प्रेसिपिटेशन, एनवायरनमेंट की कंडीशंस, इन सबको लेकर भी आप जो है जियोस्पेटियल टेक्नोलॉजी की मदद से काफ़ी कुछ डाटा बना सकते हो, देन उसके अकॉर्डिंगली चीज़ें यहाँ पे हो जाएंगी। इवन लॉजिस्टिक और सप्लाई चेन में भी इसका रोल है। तो बेसिकली आपका जो लॉजिस्टिक्स है उसको ट्रैक करना, आ, उसकी डिलीवरी सही टाइम पे हो जाए, एज ऑफ बिजनेस, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगी। क्योंकि जो आपका पैकेज है उसकी लोकेशन को लेकर, उसकी बेसिकली कंडीशन को लेकर आपको पूरा का पूरा जो है डेटा वो रियल टाइम में मिल जाता है। इसके अलावा जो ऑटोनोमस व्हीकल्स होते हैं और सिटी प्लानिंग होती है वहाँ पे भी हेल्प करता है। देखो जो ऑटोनोमस व्हीकल्स है they don't have a driver, तो अगर जियोस्पेटियल टेक्नोलॉजी की मदद से आप ऐसे मैप्स प्रिपेयर कर लेते हो जो आपकी स्ट्रीट के बारे में एक रियल टाइम इन्फॉर्मेशन आपको देते हैं, तो जो ऑटोनोमस व्हीकल्स होते हैं वो उनका यूज़ करते हुए रियल टाइम एल्गोरिदम में उस स्ट्रीट के अकॉर्डिंगली कैसे ड्राइव करना है, ये डिसीजन ले सकते हैं। And another one is city planning. जैसे जैसे अर्बनाइजेशन हो रहा है, आपकी पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो उन सबको किस तरीके से एक सिटी के अंदर मैनेज करते हुए रखना है, ये सिटी प्लानिंग के लिए भी आपके मैप्स वगैरह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये तो कुछ सिविल मैंने आपको यहाँ पे आपको पॉइंट्स बताए, इवन मिलिट्री एप्लीकेशंस भी इसके काफ़ी ज़्यादा है। बॉर्डर को अगर आपको देखना है, किस तरह के बेसिकली हार्श आपको वहाँ पे कंडीशंस देखने के मिलेंगे, आप वहाँ के टेरेन को लेकर, लैंडस्केप को लेकर चीज़ें देखना चाहते हो, या फिर सर्वेलेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये मिलिट्री एप्लीकेशंस के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो this is all about the geospatial technology. I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, नीलगिरी थार। तो देखिए एक टाइम ऐसा था कि जो वेस्टर्न घाट था उसके एक्सटेंसिव रेंज में नीलगिरी थार आपको देखने के लिए मिल जाता था, बट आज के टाइम पे ये एक्सटेंड हो चुका है करीब अपने 14% जो शोलाज वहाँ पे एक आप कह सकते हैं माउंटेन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं वहाँ पर। और अब ये वेस्टर्न घाट में सिर्फ तमिलनाडु और केरला के अंदर सर्टेन कुछ पैचेस हैं, कुछ फ्रेगमेंटेड पैचेस हैं, वहीं पर देखने को मिलता है। That means it is an endangered animal. इसकी पॉपुलेशन काफ़ी कम हो चुकी है। कहा जाता है कि लगभग 3100 के आसपास जो है इनकी टोटल पॉपुलेशन के नंबर देखने को मिलते हैं। तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने कहा है कि भाई तमिलनाडु और केरला में ये देखने को मिलता है, तो केरला गवर्नमेंट के साथ मिलकर इसका एक सेंसस कर लेते हैं, राइट है। तो इस इनिशिएटिव का नाम होगा प्रोजेक्ट नीलगिरी थार। और बेसिकली यहाँ पर पॉपुलेशन को काउंट करने के लिए कुछ स्टैंडर्डाइज्ड जो बेसिकली प्रोटोकॉल्स होते हैं उनको डेवलप किया जाएगा। भाई हम इन सारे पैरामीटर्स को फॉलो करके कर रहे हैं, आप भी इन सारे पैरामीटर्स को फॉलो करो ताकि डाटा में कोई भी मतलब प्रॉब्लम ना देखने को मिले, कोहरेंस आपको मिल जाए, राइट है। अब यहाँ पे देखो टोटल पॉपुलेशन कितनी इतनी है वेस्टर्न घाट में, तमिलनाडु केरला के फ्रेगमेंटेड हैबिटेट्स में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब देखो तमिलनाडु का ये स्टेट एनिमल है, उनके द्वारा दो बार इसका सेंसस कंडक्ट कराया जाता है। One is in the November after the monsoon and another one is the March and April में। तो अगर केरल यहाँ पे एग्री कर जाता है तो जो बेसिकली पहला सेंसस है नवंबर वाला वो तो तमिलनाडु अकेले ही करने वाला है, बट मार्च अप्रैल वाला जो है फिर दोनों स्टेट का कंबाइन होगा, ठीक है। This is about the news. Now comes to the Nilgiri tahr. पहले बताया इट्स एन एंडेंजर्ड एनिमल, काफ़ी ज़्यादा इसकी पॉपुलेशन कम हो चुकी है। आ, इसको लोकली बेसिकली वरायदू के नाम से भी जाना जाता है, if I am pronunciating right. चलिए, स्टेट एनिमल है तमिलनाडु का, इसका अपना एक इकोलॉजिकल और कल्चरल सिग्निफिकेंस है, इसको ध्यान रखिएगा। आईयूसीएन स्टेटस एंडेंजर्ड है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल्ड वन के अंदर जो इसको रखा गया है, हाईएस्ट प्रोटेक्शन मिली हुई है। परफेक्ट है, इसको ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे देखो ये मिलता कहाँ पे है, अगर आप देखोगे सी लेवल से जो 300 से लेकर 2600 मीटर तक का एक एलिवेशन है, वहाँ पर ये देखने के लिए मिल जाएंगे। जो आपके ग्रासलैंड होते हैं जिनको मिडोज भी बोलते हैं, एक एलिवेशन पर वहाँ ये आपको मिलते हैं, वो उनका एक नेचुरल हैबिटेट है। और आप देखोगे लोकली एक्सटेंड हो चुके हैं अराउंड जो 14% इनका एक फॉरेस्ट शोला वाला ग्रासलैंड वाला हैबिटेट था वहाँ से, ठीक है, तो लगभग 40% में भी ये नहीं मिलते हैं, एक्सटेंड हो चुके हैं। अच्छा, शोलास के बारे में ज्योग्राफी में थोड़ा पढ़ के रखना। जो आपके माउंटेन वेजिटेशन होते हैं सर्टेन हाइट पे जाके, और जो आपके स्टंटेड ट्रीज होते हैं, ठीक है, जहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा सा कम हो जाता है, उस पर्टिकुलर वेजिटेशन को शोलास कहा जाता है। एंड ये टर्म बेसिकली आपका साउदर्न इंडिया के कंटेक्स्ट में ही यूज होता है, इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। मूव ऑन करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर। तो बेसिकली आप देखोगे डैम्स फ्लाई जो है उसकी एक स्पीसीज को डिस्कवर किया गया है वेस्टर्न घाट में। जो MIT world peace university है उन्होंने इसका जो नेम रखा है वो बेसिकली आर्मागेडोन रिटेल रखा है। ये जो आर्मागेडोन वर्ड होता है इसके दो मीनिंग होते हैं। एक तो वो जो कायनात वाला दिन होगा जब गॉड एंड डेविल का एक मीटिंग होगा, समथिंग दिस, और एक बेसिकली वो एक डूम्स डे, एक ऐसा डिजास्टर वाला डे होगा, मतलब काफ़ी प्रॉब्लमेटिक वाली चीज़। तो ये नाम उन्होंने जानबूझ के दिया है, ये मैं एक्चुअली यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ। देखो, इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन कम हो रही है और हम as a normal human beings insect को लेकर उतना अवेयर नहीं है जितना शायद हम टाइगर्स को, चीता को, या फिर जैसे हमने भी नीलगिरी थार को डिस्कस किया। इंसेक्ट्स हमारे लिए निग्लिजिबल होते हैं, बट आपको पता है इंसेक्ट्स का हमारी फूड सिक्योरिटी में मोस्ट इम्पॉर्टेंट रोल है। अगर ये पॉलिनेशन ना करें तो प्रॉब्लम हो जाएगी यार, मतलब खेतों में दाना नहीं मिलेगा। तो इंसेक्ट्स की जो पॉपुलेशन कम होती जा रही है, उनकी जो आप देखेंगे डाइवर्सिटी को चैलेंज देखने के लिए मिल रहे हैं और उनकी जो इम्पोर्टेंस है इसको रिफ्लेक्ट करने के लिए नाम जो है यहाँ पर दिया गया है। This is the picture, a beautiful one. ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, मतलब बड़े शिमरी शिमरी कलर्स जो हैं प्रकृति ने इनको दिए हैं, राइट। एंड एक्चुअली हम तो मैच भी कर रहे हैं। Well, back to the business. Okay जी, तो यहाँ पे जो डिवास्टेटिंग डिक्लाइन हो रहा है इंसेक्ट की पॉपुलेशन में वर्ल्ड वाइड, उसको बेसिकली सिंबलाइज करने के लिए नाम जो है यहाँ पे दिया गया है। ये डिस्कवरी हाईलाइट करती है कि इंसेक्ट का ना सिर्फ पॉलिनेशन में, न्यूट्रिएंट की रिसाइकलिंग में और फूड जो है दूसरे एनिमल्स को प्रोवाइड कराने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आप देखोगे जो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उसमें इसको रजिस्टर कर लिया गया है एंड साथ में जो आपका इंटरनेशनल जर्नल ऑफ ओडोंटोलॉजी है उसमें भी इसको डॉक्यूमेंट कर लिया गया है। अच्छा, वेस्टर्न घाट की बात करें तो UPSC सिविल सर्विस एग्जाम में ऑलरेडी क्वेश्चन कई बार आ चुका है। वेस्टर्न घाट इस बार काफ़ी न्यूज़ में है, इसको थोड़ा प्रिपेयर करके रखना है। कुछ बातें करते हैं, जैसे वेस्टर्न घाट की बात करें तो यहाँ पे डेवलपमेंट की वजह से और, और बहुत सारे फैक्टर्स की वजह से मेजर चेंजेस देखने के लिए मिल रहे हैं और इसकी वजह से यहाँ पे जो एक नेचुरल हैबिटेट था वो डिस्ट्रक्ट हो रहा है और उसकी वजह से बहुत सारे स्पीसीज के लिए फ्रेगमेंटेड हैबिटेट ही बचा है, जिसकी वजह से उनकी पॉपुलेशन में डिक्लाइन आपको देखने के लिए मिल रहा है, जिसकी वजह से बायोडाइवर्सिटी लॉस हो रहा है और जिसकी वजह से पूरे इकोसिस्टम का बैलेंस डिस्टर्ब हो रहा है। It's a chain reaction, you can see that. तो ये थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखने की बात है। तो डिस्कवरी ये बताती है कि किस तरीके से जो नेचुरल इकोसिस्टम्स हैं उनके लिए एक अवेयरनेस क्रिएट करना ज़रूरी है। एक्शंस लेने का टाइम आ चुका है। It's not only about the awareness, अब आपको कुछ एक्शंस लेने पड़ेंगे, ठीक है। इसको थोड़ा सा ध्यान रखने की कोशिश कीजिएगा। नाउ लिस्ट हमारा लास्ट टॉपिक है and the very easy one. आज हमने साउथ इंडिया से रिलेटेड टॉपिक ज़्यादा डिस्कस किया, पिंक ब्लूम। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे बेसिकली जो आपका कैबम्बा फ्रुक्टा ये है, अ, इसको पिंक ब्लूम कहा जाता है। क्यों? क्योंकि बेसिकली आप देखोगे इस पे जब फूल आते हैं मैसिव फ्लावरिंग देखने के लिए मिलती है। तो प्रॉब्लम क्या है? देखो ये बेसिकली एक सबमर्ज्ड एक्वेटिक प्लांट है और जब इस पे फ्लावर आते हैं तो इस तरीके से फ्लावर आते हैं, ऐसा लगता है कि वाटर बॉडी पर एक थिक मेट पिंक कलर का ब्यूटीफुल सा जो है स्प्रेड हो गया। नाउ दिखने में सुंदर लगता है, लेकिन उसकी वजह से वो जो एक्वेटिक बॉडी है उसके अंदर जो बाकी के स्पीसीज है भाई उनके लिए प्रॉब्लमेटिक है। आइए इसको डिस्कस करते हैं। तो बेसिकली जो आपका कैम्बोम्बा फ्रैक्चरा है इसको पिंक ब्लूम बोलते हैं मैसिव फ्लावरिंग की वजह से। केरला का जो वेमनाद कोल वेटलैंड है वहां पर एक थ्रेट के रूप में इमर्ज हो रहा है। No this is the actually Vembanad lake के अंदर आप देखोगे जिसका पिंक कलर का मैट आपको पूरा का पूरा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आप देखोगे सनलाइट के लिए पेनिट्रेट करने के लिए स्पेस नहीं है क्योंकि पूरा ब्लॉक हो गया है। ऑक्सीजन की रिसाइकलिंग के लिए और ऑक्सीजन का जो एक एयर वाटर इंटरफेस पे बेसिकली एक रिप्लेनिशमेंट होता है उसके लिए यहाँ पर चीज़ें नहीं है। तो जो बेसिकली नीचे वाले अदर नेटिव एक्वेटिक स्पीसीज हैं उनको सफोकेशन होगा, बेसिकली फोटोसिंथेसिस के लिए एनर्जी सन की लाइट नहीं होगी, तो यहाँ पे आपके जो uh, बाकी के स्पीसीज हैं उनकी डेथ होने लगती है। This is one of the reason कि इस लेक के लिए आप कह सकते हैं थ्रेट के रूप में देखने को मिल रहा है। इसके कुछ और नाम है, याद कर लीजिएगा। रेड बेसिकली कबम्बा एंड then आपका फॉक्ट फेनफॉट। सबमर्ज एक एक्वेटिक आपका प्लांट है, पनीनियल है एंड इसके अलावा जो स्टेगनेंट या फिर स्लो फ्लोइंग फ्रेश वाटर होता है वहां पे देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ओके जी, अब यहाँ पे देखो बताया गया है कि ये भी सेंट्रल या फिर साउथ अमेरिका से आया हुआ है और इस प्लांट की एक कैरेक्टरिस्टिक है कि ये बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की डिमांड करता है।
तो लार्ज क्वांटिटी ऑफ जो ऑक्सीजन है इसके द्वारा रिक्वायर की जाती है अपने ग्रोथ के लिए, और इसीलिए पूरा अपनी तो ग्रोथ हो जाती है, बट जो वाटर बॉडीज हैं, जो आपके कैनाल वगैरह वो यहाँ पे चौक हो जाते हैं, ठीक है जी। तो ये ध्यान रखिएगा। अच्छा, इसमें पिंक कलर कहाँ से आया है? तो जो आपका एंथोसाइनिन है वहाँ से पिंक कलर आया है, और जो एंथोसाइनिन है वो एक ऐसा पिगमेंट है जो भी वेजिटेबल, फ्रूट्स, फ्लावर्स आपको देखने के लिए मिलते हैं, पिंक, पर्पल या फिर बेसिकली आपके थोड़े से रेड कलर के, ब्लू कलर के, तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। साइंस बेसिक एक फैक्ट है यहाँ पे। ओके जी, तो यहाँ पे देखो वही बताया गया, इसका जो डेंस मैट होता है वो सनलाइट को ब्लॉक कर देता है, ऑक्सीजन जो है नेटिव प्लांट और एनिमल्स तक नहीं पहुँच पाती है। एंड ऑल्सो वहाँ की जब बायोडाइवर्सिटी रिड्यूस होती है, ज़्यादा डेड ऑर्गेनिक मैटर इकट्ठा हो जाता है, क्योंकि जो प्लांट डेड हो रहे हैं फूड की कमी की वजह से, तो जो वाटर क्वालिटी है वो भी डिग्रेड होती है, ठीक है। दैट्स वाई इसको थ्रेट कहा गया है। थोड़ा सा अपनी वेम्बनाड कोल, अ, जो वेटलैंड है इसके बारे में भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अच्छा एक बात मैं बता दूं, वेटलैंड से याद है, नेशनल पार्क का almost two and half hour का एक वीडियो, 2 आवर का एक वीडियो जिसमें 106 नेशनल पार्क को विद डिटेल मैंने डिस्कस किया हुआ है, ऑलरेडी जो है पोस्ट हो चुका है, यूट्यूब पे नहीं देखा है मस्ट वॉच इट, राइट। चलिए बैक टू द टॉपिक। तो पहली बात तो अगर हम वेम्बनाड कोल वेटलैंड की बात करें, ब्रैकिश वाटर यहाँ पे देखने को मिलता है, एक ट्रॉपिकल वेटलैंड इकोसिस्टम है और केरला का सबसे बड़ा है। लगभग 10 रिवर्स के द्वारा यहाँ पे वाटर आता है, तो फ्रेश वाटर का एक बैलेंस बना रहता है। अगर कुछ रिवर्स का नाम ले तो पेरियार, पंपा और जो आपका मिंचल है, ये यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा जो सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है, जिससे जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं कोल्ड रीजन से इधर एशिया की तरफ आते हैं, ये उसके, उसका एक पार्ट है। तो बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स आपको इस वेटलैंड पर देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट स्पॉट बिल्ड पेलिकन, यहाँ पे इनके आप एक ब्यूटीफुल सी जो है फैमिली की पिक्चर देख सकते हैं। They have some babies also, right. Okay, then इसके बाद आप देखोगे जो इसको एक Ramsar site of international importance भी डिक्लेयर किया गया था 2002 में, ठीक है जी। तो रामसर साइट भी है ये, तो एक वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस भी है, तो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है जी, इसको ध्यान रखिएगा। ये हमने देख ही लिए हैं। यहाँ पे हमारा आज का डिस्कशन जो है एंड होता है। आई होप काफ़ी इजी तरीके से आपको चीज़ें समझ में आई होंगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लीजिए, इसी तरह के सवाल आते हैं तो वो पढ़िए जो पूछा जाता है। जाने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ, 30 सितंबर को एडमिशन्स क्लोज हो रहे हैं। इवनिंग ये बैच रहेगा शाम को 6 बजे का, तो मस्त जो है आपको शाम को अपनी क्लासेस करनी है, सुबह उठ के फिर रिवीजन करना है, फिर शाम को क्लासेस करनी है, ठीक है। बेसिक पूरा होगा, एडवांस पूरा होगा, साथ में हमारे मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम का पार्ट बन सकते हैं।
फीस पर maximum discount Prachi live faculty code use करने पे मिलेगा, तो वो यूज़ करना है। If you want to ask anything regarding your preparation, regarding the batch, regarding the fees payment, तो आप मुझे टेलीग्राम चैनल UPSC विद प्राची पर जो है ज्वाइन कर सकते हैं। And yes, thank you so much everyone, that's it. जल्द मिलेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के weekly current affairs में। तब तक के लिए अगर नेशनल पार्क वाला वीडियो नहीं देखा है तो वो देख लीजिएगा। एंड बहुत जल्दी आई थिंक ट्यूसडे को I will be covering all the environmental laws, जिसमें वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट को बहुत डिटेल्ड जो है कवर करने वाले हैं। One of the most important video होगा, तो उसमें जहाँ तक कि हम लाइव जो है साथ आने वाले हैं, तो उसको आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा। Thank you so much everyone, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए। जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।